Hello students, my name is Aman and welcome back to my YouTube channel schoolfellowclasses। और गाइज, जैसा कि आप सब लोग काफ़ी टाइम से डिमांड कर रहे थे कि ncert की बुक्स भी डालिए सर, तो लीजिए आप सभी लोगों के लिए प्रेजेंट है एक ब्रांड न्यू प्लेलिस्ट। और गाइज, इस वीडियो के बारे में मैं आपसे थोड़ा सा पहले बात करूंगा, उसके बाद हम अपना टॉपिक स्टार्ट करेंगे। गाइज, ये प्लेलिस्ट रहेगी cbseboard को ध्यान में रखते हुए आपका इंग्लिश का सिलेबस इस प्लेलिस्ट के अंदर कवर करवाया जाएगा, चाहे वो लिटरेचर हो या फिर आपके कॉम्प्रिहेंशन पैसेजेस हों, एसेज हों, लेटर्स हों या ग्रामर हो, हर एक चीज़ का डिटेल्ड वीडियो आपको इस प्लेलिस्ट के अंदर मिलेगा। और आज के इस वीडियो में गाइज हम आपकी जो बुक है firstflight, उसका चैप्टर नंबर 1 करेंगे, जिसका नाम है alettertogod. इस वीडियो में गाइज हम इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेशन करेंगे और इसकी स्टोरी को अच्छे से समझेंगे। इसके बाद फिर एक और वीडियो आएगी, हर चैप्टर की ऐसे ही आएगी, पहले उसकी हिंदी ट्रांसलेशन की वीडियो आएगी, उसमें हम स्पेशली बस स्टोरी को समझने का काम करेंगे। उसके बाद जो आपके लास्ट ईयर एग्जाम्स में जो क्वेश्चंस आए हैं, प्लस ऐसे क्वेश्चंस जो कि फ्यूचर के लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं, आने वाले एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं, वो सभी कवर किए जाएंगे। तो चलिए guys, without any further delay let's start the topic.
ये बुक है द firstflight और इस चैप्टर का नाम है alettertogod. और अब हम इसकी हिंदी ट्रांसलेशन को बहुत ही अच्छे से और ध्यान से समझेंगे। The house, the only one in the entire valley, set on the crest of a low hill. वो घर, वो था पूरी वैली में एकदम अकेला। एंटायर वैली का मतलब है पूरी घाटी, एंटायर मतलब पूरा होलसम, और वैली आपको पता ही होगा, वैली का मतलब होता है घाटी। Set on the crest of a low hill, वो घर जो कि पूरी वैली में अकेला था, set on the crest of a low hill, था कहां पे वो? Crest of a low hill. Low hill यानी कि एक छोटी पहाड़ी, और क्रेस्ट यानी उसकी चोटी पर। यहां पर आपको इसका मीनिंग गिवन है, आप चाहे तो अपने बुक से भी रेफर कर सकते हैं, आपकी बुक में भी ये वर्ड मीनिंग दिया हुआ है, और आप अगर चाहें तो इस वर्ड को याद भी रख सकते हैं, बड़ा ही अच्छा वर्ड है। तो चलिए गाइस, वो घर जो कि पूरी वैली में अकेला था, वो था कहाँ पे? एक छोटी पहाड़ी की चोटी पे। अब क्योंकि वो पहाड़ी भले ही छोटी थी, लेकिन थी वो एक पहाड़ी ही, और उसकी चोटी पे वो घर था, तो वहां से एक अच्छी खासी हाइट बन जाती थी। और from this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest. उस हाइट से आसानी से नदी को देखा जा सकता था और उन खेतों को देखा जा सकता था जो कि मक्का, ये कॉर्न जो वर्ड है इसका मतलब होता है मेज, मेज यानी मक्का, जिसके हम पॉपकॉर्न्स खाते हैं।
वो खेत देखे जा सकते थे जो कि अब लगभग पक चुके थे और उसके जो फ्लावर्स थे उन खेतों के, वो प्रॉमिस कर रहे थे एक अच्छी फसल होने का। उस अच्छी फसल को होने के लिए बस एक ही चीज जरूरत थी। The only thing the earth needed was a downpour और एटलीस्ट अ शावर। हालांकि खे जो मक्का की जो फसल थी वो बस पकने ही वाली थी और बहुत ही अच्छा प्रॉमिस कर रही थी वो अच्छी फसल के लिए। हार्वेस्ट का मतलब होता है फसल। The only thing the earth needed was a downpour और एटलीस्ट अ शावर। बस धरती को क्या चाहिए था? डाउनपोर का मीनिंग होता है गाइस तेज बारिश। तेज बारिश चाहिए थी धरती को, और अगर तेज बारिश भी ना आए और एटलीस्ट एक कम से कम एक शावर मिल जाए, यानी कि हल्की फुल्की बारिश से भी काम चल सकता था। Throughout the morning Lencho, अब लेंचो की एंट्री होती है जो कि इस स्टोरी का मेन कैरेक्टर है, जो कि इसका प्रोटैगनिस्ट है। थ्रू आउट द मॉर्निंग लेंचो, पूरी सुबह से लेंचो ने, who knew his field intimately, intimately का मीनिंग होता है बहुत ही अच्छे से किसी चीज को जानना या बहुत विस्तार में होना। लेंचो ने पूरी मॉर्निंग से, जो कि अपने खेतों को बहुत अच्छे से जानता था, कुछ भी नहीं किया था पूरी मॉर्निंग से, but see the sky towards the north east, यानी कि नॉर्थ ईस्ट की तरफ वो बस बादलों को यानी कि स्काई को देखे ही जा रहा था पूरी सुबह से, उसने और कोई भी काम नहीं किया था। Now we are really going to get some water women. Women अब ये कौन है? ये लेंचो की वाइफ है। The woman who was preparing supper replied. Women जो कि सपर यानी कि कह सकते हैं आप रात का खाना बना रही थी, उसने रिप्लाई दिया कि हाँ अब ऐसा लगता है कि हमको कुछ पानी मिलेगा। पानी से उसका मतलब यही है कि बारिश देखने को मिल सकती है। यस गॉड विलिंग, बिल्कुल हमको पानी जरूर मिलेगा, हमको बारिश जरूर मिलेगी अगर भगवान ने ऐसा चाहा तो। The older boys who were working in the field with the smaller ones were playing near the house until the woman called to them all, come for dinner. बड़े बच्चे यानी कि बड़े लड़के were working in the field, खेतों में काम कर रहे थे, और स्मॉलर वंस यानी कि जो छोटे थे वो क्या कर रहे थे, वो घर के पास ही खेल रहे थे। तब तक खेलते रहे छोटे बच्चे और तब तक बड़े बच्चे काम करते रहे जब तक कि उस वुमेन ने उन सबको बुला नहीं लिया डिनर करने के लिए। It was during the meal that just as Lencho had predicted, जब वो मील ले रहे थे यानी कि अपना सपर ले रहे थे, रात का खाना खा रहे थे, जैसा कि लेंचो ने प्रिडिक्ट किया था, प्रिडिक्ट होता है भविष्यवाणी करना, लेंचो सुबह से ही नॉर्थ ईस्ट की तरफ आसमान को देख रहा था और उसको लग रहा था कि बारिश आएगी और उसने ऐसी ही भविष्यवाणी भी की थी। अब जब वो मील ले रहे थे तब जैसा लेंचो ने प्रेडिक्ट किया वैसा ही हुआ। Big drops of rain began to fall. बारिश की मोटी मोटी बूंदें धरती पर गिरने लगी। In the north east, north east की तरफ से huge mountains of cloud could be seen approaching. North east की तरफ से जितने जो ह्यूज माउंटेन्स ऑफ क्लाउड यानी कि भारी भरकम क्लाउड्स आते हुए देखे जा सकते थे। The air was fresh and sweet. अब आपको पता ही है जब बारिश आनी शुरू हो जाती है तो जो एयर होती है वो कितनी फ्रेश और कितनी स्वीट होती है, वैसा ही लेंचो के उधर हो रहा था। The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body. The man, अब ये द मैन कौन है? ये गाइस लेंचो है। लेंचो हालांकि वो मील ले रहे थे, खाना खा रहे थे, लेकिन लेंचो उठा और बाहर चला गया। उसके बाहर जाने का सिर्फ एक ही कारण था, वो जो है अपनी बॉडी पे रेन की जो प्रेजेंस थी उसके प्लेजर को फील करने के लिए गया था। आप सभी ने ये फीलिंग कभी ना कभी ली होगी और उस फीलिंग को इमेजिन करिए जब गर्मियों की पहली बारिश आती है और आप कहीं बाहर जब जाते हैं और आपकी बॉडी पे वो जो रेन की ड्रॉप्स हैं वो जो प्लेजर देती हैं वो फीलिंग अल्टीमेट होती है, वो फीलिंग अनमैचेबल होती है। तो बस लेंचो भी उस फीलिंग को लेने गया था, उस फीलिंग के प्लेजर को फील करने गया था। And when he returned he exclaimed, लेकिन जब वो वापस आया तो चिल्लाकर बोला, these are not rain drops falling from the sky, they are new coins. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है और यहां से आप एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बहुत बार यहां से क्वेश्चंस आए हैं कि लेंचो ने जो है उन बारिश की बूंदों को रेन की ड्रॉप्स क्यों बोला। अभी हम इसका आंसर डिकोड तो नहीं करेंगे, एक अलग से वीडियो आएगी जहां पर आपको क्वेश्चंस और आंसर्स बताए जाएंगे। तो लेंचो ने बोला ये जो बारिश की बूंदें आसमान से गिर रही हैं ये बारिश की बूंदें नहीं हैं, ये नए सिक्के हैं। The big drops are 10 cents pieces and the little ones are fives. जो बड़ी जो बूंदें हैं बारिश की वो 10 सेंट्स के 10 सेंट्स हैं और जो छोटी वाली जो बूंदें हैं बारिश की वो 5 सेंट्स हैं। With the satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flower draped in a curtain of rain. तो गाइज एक सेटिस्फाइड एक्सप्रेशन, सेटिस्फाइड आप समझते हैं, बहुत ही संतोषजनक एक्सप्रेशन के साथ उसने अपने फ्लावर्स को देखा, draped in a curtain of rain. Draped का मीनिंग यहां पर गिवन है, ड्रेप्ड मतलब होता है कवर्ड होना, स्पेशली वैसे तो क्लोथ से कवर्ड होने को ड्रेप्ड बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर क्योंकि बारिश की बूंदों की बात हो रही है तो उसके जो खेत हैं वो पूरे बारिश ने ढक लिए थे। अब यहाँ पर स्टोरी में ट्विस्ट आना स्टार्ट हो जाएगा guys. But suddenly a strong wind began to blow and along with the rain very heavy hailstone began. अब अचानक से क्या होता है, एक बहुत ही तेज हवा चलने लगती है और बारिश के साथ साथ हेलस्टोन आने शुरू हो जाते हैं। हेलस्टोन्स होते हैं ओले, बर्फ के बड़े बड़े गोले वहां पर गिरने शुरू हो जाते हैं। Began to fall. These truly did resemble new silver coins. और वो जो बारिश के जो हिल, बारिश के बाद जो हेलस्टॉर्म आना स्टार्ट हो गया था, जो ओले जो गिर रहे थे, वो बिल्कुल ऐसे लग रहे थे जैसे कि सिल्वर कॉइन्स हो, यानी कि चांदी के सिक्के हों। The boys exposing themselves to rain ran out to collect the frozen pearls. लड़कों ने इस बात की परवाह नहीं की कि बारिश उनको भिगा देगी, बस उन्होंने ओले देखे और वो उनको कलेक्ट करने के लिए बाहर चले गए। It's really getting bad now exclaimed the man. ये मैन कौन है? लेंचो है। अब शुरुआत में जो वो ओले गिर रहे थे तब इतना एहसास नहीं हुआ, अब लेकिन वो रुक ही नहीं रहे थे, तब लेंचो ने कहा it's really getting bad now, अब ये बहुत बुरा हो रहा है। It I hope it passes quickly. It did not pass quickly. Rancho ने उम्मीद की कि ये जो ओले जो गिर रहे हैं, ये जो हेलस्ट्रोम आ गई है, ये भगवान करे कि जल्दी से खत्म हो जाए या जल्दी से चली जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। It did not pass quickly, वो जल्दी से नहीं गई। For an hour the hail rained on the house, the garden, the hillside, the cornfield, on the whole valley. एक घंटे तक लगातार वो ओले गिरते रहे उस गार्डन पर, हिल की तरफ, कॉर्नफील्ड पे, और पूरी वैली को उन्होंने ढक लिया। The field was white as if covered with the salt. और ओलों की वजह से एक घंटे तक जो लगातार ओले गिरे, उन्होंने पूरे खेत को ढक दिया और ऐसा व्हाइट कर दिया कि जैसे उस खेत में किसी ने नमक डाल दिया हो, उस खेत को किसी ने नमक से कवर कर दिया हो। Not a leaf remained on the trees. पेड़ों पर वो पेड़, वो फूल जो अभी थोड़ी देर पहले, एक घंटे पहले एक बहुत ही अच्छी फसल होने का दावा प्रस्तुत कर रहे थे, प्रॉमिस कर रहे थे कि बहुत अच्छी फसल होने वाली है, हेल स्टॉर्म की वजह से not a single leaf remained on on the trees. उन ट्रीज पर अब एक सिंगल पत्ती भी नहीं बची थी। The corn was totally destroyed. जो मक्का की जो फसल थी वो पूरी तरीके से बर्बाद हो चुकी थी। The flowers were gone from the plants. जो फूल थे पेड़ों के ऊपर से अब वो जा चुके थे। Lencho's soul was filled with sadness. Lencho की जो आत्मा थी वो दुख से भर गई। When the storm had passed, he stood in the middle of the field and said to his son, a plague of locusts would, अभी हम इसको आगे डिकोड करेंगे।
पेड़ों से फूल जा चुके थे, पत्तियां जा चुकी थी, लेंचो की जो आत्मा थी वो उदासी से भर चुकी थी। जब वो स्ट्रोम, जो आंधी थी, जब वो चली गई, जब खत्म हो गई, तब लेंचो अपने खेत के बीच में आया और उसने अपने लड़कों से कहा, a plague of locust. Locust होते हैं, देखिए गाइस मैं आपको समझा देता हूं। लोकस्ट एक तरीके की फ्लाई होती है जो कि बहुत बड़े-बड़े ग्रुप्स में उड़ती है और पूरी फसल को बर्बाद कर देती है। अब लेंचो अपने लड़कों से कह रहा है, a plague of locust would have left more than this. मतलब जो, उम, लोकस्ट होते हैं वो फसल को हालांकि बहुत बर्बाद कर देते हैं, लेकिन इतना बर्बाद नहीं करते कि एक भी पत्ती, एक भी फूल ना बचे। उनके बर्बादी के बाद भी कुछ बच जाता है, लेकिन जो ये हेल स्ट्रॉम आई थी इसने सब कुछ बर्बाद कर दिया है। इसीलिए लेंचो ने कहा अपने लड़कों से खेत के बीच में खड़े होकर के कि अगर लोकस्ट की, अ, प्लेग भी आती तो वो भी इससे ज्यादा छोड़ जाती। The hail has left nothing, जो वो, उम, ओला, ओले जो गिरे थे उन्होंने कुछ नहीं छोड़ा है। The hail has left nothing. This year we will have no corn, इस साल हमारे पास कोई मक्का नहीं होगा। The night was a sorrowful one, वो रात बड़ी ही दुख भरी रात थी। All our work for nothing. अब गाइज आप सभी लोगों को पता है कि एक फसल को उगाने में कितनी मेहनत करनी पड़ती है। पहले उसका बीज लेके आना पड़ता है, फिर बीज बोना पड़ता है, फिर उसको बच्चे की तरह पाला जाता है, तब जाकर के कहीं एक अच्छी हार्वेस्ट आती है। लेंचो ने कहा कि हमारा जो सारा काम था वो सब बर्बाद हो गया। All our work for nothing. There is no one who can help us. अब क्योंकि उस घाटी में वो अकेले ही रहते थे, जैसा कि पहली लाइन में हमने पढ़ा था, the house, the one, the only one in the entire valley, वो घर था पूरी वैली में अकेला, तो अब उनकी मदद करने के लिए भी कोई नहीं था। We will all go hungry this year, हम इस साल लगता है भूखे ही मर जाएंगे। But in the hearts of all who lived in that solitary house in the middle of valley, there was a single hope, help from God. लेकिन ये वर्ड जो है सॉलिटरी, ये सॉलिटरी वर्ड होता है गाइस सिंगल, मतलब बिल्कुल अकेला। In the hearts of all who lived in that solitary house, वो सारे आदमी मतलब लेंचो और लेंचो की वाइफ और जितने उनके बेटे थे बड़े छोटे, उन सभी के दिलों में वो, वो जो उस घर में रहते थे मिडल ऑफ द वैली, जहां पर वो सिंगल हाउस था, उन, उस घर में रहने वाले सभी लोगों के दिलों में सिर्फ एक ही उम्मीद बची थी। There was a single hope, सिर्फ एक ही उम्मीद बची थी। अब वो क्या थी? हेल्प फ्रॉम गॉड, क्योंकि वहां पर अब लोग तो थे नहीं, उस वैली में वो अकेले ही रहते थे। अब उनके मन में, उनके दिलों में सिर्फ एक ही उम्मीद थी कि शायद भगवान हमारी मदद कर दे। Don't be so upset even though this seems like a total loss, remember no one dies of hunger. That's what they say, no one dies of hunger.
अब ये बताया जा रहा है कि मतलब हालांकि सब कुछ बर्बाद हो चुका है, even though this seems like a total loss, but don't be so upset, इतना उदास मत हो, हालांकि सब कुछ खराब हो चुका है, सब कुछ बर्बाद हो चुका है, लेकिन याद रखना no one dies of hunger, कि कोई भूख से नहीं मरता है। That's what they say, no one dies of hunger. All through the night Lencho thought only of his one hope. पूरी रात लेंचो अब बस उस ही, एक ही उम्मीद के बारे में सोचता रहा, और वो उम्मीद आप सभी लोगों को पता है क्या थी? The help from the God whose eyes has been instructed see everything even what is deep in one's conscience. Lencho को अब पूरी रात एक ही उम्मीद थी, पूरी रात वो एक ही उम्मीद के बारे में सोचता रहा कि भगवान हमारी मदद करे। ले-, ये देखिए गाइस, ये जो हुज आईज है ना, ये थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है। ये, ये किसकी आंखें हैं? ये गॉड की आंखें हैं। लेंचो ने बताया कि मतलब ऐसा बताया गया है कि गॉड की आंखें वो हर चीज देख लेती हैं जो कि एक आदमी की डीप कॉन्शियंस में होता है। कॉन्शियंस क्या देखिएगा, an inner sense of right and wrong, मतलब आप क्या सही है क्या गलत है इस चीज के बारे में भी अगर कुछ सोचते हैं तो वो भी भगवान की आंखों से बच नहीं सकता। इन, इन शॉर्ट ये कहने की कोशिश की जा रही है कि भगवान की आंखें सब कुछ देखती हैं, वो चीजें भी जो हमको दिखाई नहीं देती। Lencho was an ox of a man working like an animal in the field, but still he knew how to write. Lencho जो है एक ऑक्स, ऑक्स क्या होता है गाइस? बैल होता है। बैल, हालांकि बैल का जो, अ, यहाँ पर रेफरेंस दिया गया है वो इसलिए दिया गया है क्योंकि एक बैल जो है वो बहुत ही हार्ड वर्किंग होता है, पूरा दिन खेतों में काम करता है। लेकिन बैल जो होता है मंद बुद्धि होता है, उसके अंदर अक्ल नहीं होती। लेंचो हालांकि एक ऑक्स था, ऑक्स किस सेंस में था? काम करने के सेंस में, लेकिन उसको पता था कि कैसे लिखा जा सकता है, वो मंद बुद्धि नहीं था। लेंचो सारा दिन एक बैल की तरह अपने खेतों में काम करता था और काम करता रहा था, लेकिन उसके बावजूद उसको ये पता था कि लिखा कैसे जाता है। द फॉलोइंग संडे, जो अब संडे आने वाला था, एट डे ब्रेक, सुबह होते ही, he began to write a letter, उसने एक लेटर लिखना शुरू कर दिया, which he himself would carry to town and place in the mail. It was nothing less than a letter to God. अब एक ही उम्मीद थी भगवान की, तो ऑब्वियस सी बात है उसने लेटर भी भगवान को ही लिखा, और यही इस लेसन का नाम भी है, alettertogod. उसने सुबह होते ही संडे के दिन एक लेटर लिखना शुरू किया जो कि लेटर टू गॉड था, और जो कि वो गया खुद से ही, अ, मेल बॉक्स में डालने के लिए शहर में। गॉड, ही रोट, If you don't help me my family and I will go hungry this year. वह लिखता है कि भगवान अगर आपने हमारी मदद नहीं की तो मैं और मेरी फैमिली दोनों ही इस साल भूखे रह जाएँगे, भूख से मर जाएँगे। I need a hundred pesos in order to sow my field again and to live until the crop comes because the hailstorm. Peso आपको पता ही होगा गाइस, पीसो एक करेंसी है, जैसे हमारे यहाँ पर रुपी है, अमेरिका में डॉलर है, इसी तरह पीसो जो है लैटिन अमेरिकन कंट्रीज की करेंसी है। तो उसने ये लिखा कि हम भूख से मर जाएँगे, तो इसलिए मुझे हंड्रेड पीसोस चाहिए ताकि मैं अपने खेतों में दोबारा से बीज ब-, लगा सकूँ। सो माई फील्ड होता है यानी कि बीज को बो सकूँ। And to live until the crop comes because the hailstorm has destroyed everything. तो लेंचो ने हंड्रेड पीसोस क्यों मांगे? ताकि वो अपने खेतों को दोबारा से बो सके और कुछ पैसे एक्स्ट्रा थे उन सौ पीसोस में, मतलब बीज भी आ जाते उन पैसों से और कुछ खाने पीने का सामान भी आ जाता जब तक कि वो फसल दोबारा से आ नहीं जाती। He wrote to God on the envelope. जो लिफाफा होता है गाइस, जैसे ये लेटर मैंने लिखा, इस लेटर को मैंने एक लिफाफे में डाल दिया और उसके ऊपर सिंपली क्या लिख दिया लेंचो ने, टू गॉड, मतलब ये जो लेटर है ये कहाँ जाएगा, भगवान के पास। और लेटर को, अ, डाल करके स्टिल ट्रबल्ड, अभी भी वो परेशानी में है क्योंकि उसकी परेशानी अभी सॉल्व तो नहीं हुई है। उसने बस एक लेटर लिखा है गॉड को और उस लेटर को वो डाल करके एनवलप में पुट करके आ जाता है। At the post office he placed a stamp on the letter and dropped it into the mail box. अब वो पोस्ट ऑफिस पहुँचता है लेटर लिखने के बाद, एनवलप में डालने के बाद, और पोस्ट ऑफिस में जाकर के एक स्टैंप लगाता है लेटर के ऊपर और उसको मेल बॉक्स में डाल देता है। One of the employees, post office का ही एक एम्प्लॉय, एक कमन-, अ, कर्मचारी, who was a postman and also helped at post office, went to his boss laughingly heart, laughing heartily and showed him the letter to God. एक एम्प्लॉय जो कि पोस्टमैन भी था पोस्ट ऑफिस में और पोस्ट ऑफिस के छोटे-मोटे कामों में मदद भी कर दिया करता, वो उस लेटर को उठाता है जो कि लेंचो ने गॉड के नाम पे लिखा था और बहुत ही जोर-जोर से हँसते हुए, अ, अपने बॉस को ये लेटर दिखाता है। Never in his career as a postman had he known that address. उसने बहुत सालों से काम किया था उस पोस्टमैन ने, लेकिन उसने अपने पूरे एंटायर करियर में ऐसा कोई भी लेटर नहीं देखा था जो कि गॉड को जाना हो। The post master, a fat amiable.
जो पोस्ट मास्टर जो क्या था, एक फैट यानी कि मोटा और एमिएबल होता है, बहुत ही जो फ्रेंडली नेचर का होता है। फेलो आपको पता ही है, एक व्यक्ति को फेलो बोला जाता है। ऑल्सो ब्रोक आउट लाफिंग, वो पोस्ट मास्टर जो था वो भी इस लेटर को देख करके हंसने लगता है। But almost immediately he turn serious and tapping the letter on his desk. लेकिन एकदम से वो सीरियस हो जाता है, इमीडिएटली होता है एकदम से तुरंत कोई काम का होना मतलब इमीडिएटली, इमीडिएटली वो सीरियस हो गया। Tapping the letter on his desk commented, और कमेंट करता है, what faith, I wish I had the faith of the man who wrote this letter starting up a correspondence with God. लेकिन पहले तो पोस्ट मास्टर खूब हंसता है कि गॉड को किसने लेटर लिखा होगा, लेकिन एकदम से वो सीरियस हो जाता है और बोलता है कि क्या विश्वास है इस आदमी का जिसने ये लेटर लिखा है कि जो भगवान से ही मदद, भगवान से ही बातचीत करना चाह रहा है, ऐसा कैसा विश्वास होगा उस आदमी का। So in order not to shake the writers, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इस लेसन की कड़ी है, यहां से आप एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं guys. So in order not to shake the writer's faith in God, the postmaster came up with an idea, answer the letter. But when he opened it, it was evident that to answer it, he needed something more than goodwill, ink and paper. Starting में पोस्ट मास्टर को लग रहा था कि कोई भगवान से बस ऐसे ही बातचीत करने के लिए किसी ने ये लेटर लिखा है, लेकिन जब उस लेटर को वो खोलता है, जब उसके अंदर वो पढ़ता है कि लेंचो ने यानी कि राइटर ने, इस लेटर के राइटर ने भगवान से हंड्रेड पीसोस की मदद मांगी है, तब उस पोस्ट मास्टर को समझ में आया कि बस इंक और पेपर से या गुडविल से काम नहीं चलेगा, उसके अलावा भी उसको और चीजें चाहिए थी जिससे कि वो जो राइटर का जो फेथ है वो शेक होने से बचा ले भगवान के अंदर। तो यहां से क्वेश्चन आता है, what did the postmaster do in order not to shake the writer's faith in God? मतलब पोस्ट मास्टर ने ऐसा क्या किया जिससे कि जो उस लेंचो का जो फेथ था गॉड में वो हिले नहीं, मतलब बरकरार रहे। But he stuck to his resolution. लेकिन जब उसने, मैंने अभी आपको बता दी इसकी हिंदी कि लेकिन जब उसने लेटर को खोला, उसने देखा कि हंड्रेड पीसोस की डिमांड की गई है, तब उसको लगा कि इंक और पेपर से काम नहीं चलेगा। स्टार्टिंग में उसको लग रहा था कि भगवान से इसने कोई क्वेश्चन पूछा होगा और मैं उसका आंसर भगवान बन के दे दूंगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। लेकिन अब उसने अपना एक दृढ़ निश्चय बना लिया था, रेजोल्यूशन ले लिया था कि मेरे को तो इसका राइटर का जो फेथ है भगवान के अंदर उसको शेक नहीं होने देना है। He asked for money from his employee. He himself gave part of his salary and several friends of his work. तो मतलब अब उसने जो है ठान ही लिया था कि मेरे को इसकी मदद करनी ही है, तो उसने अपने सभी एम्प्लॉइज से पैसे की मदद मांगी। उसने अपनी सैलरी का एक पार्ट भी उस हंड्रेड पीसोस के कंट्रीब्यूशन में डाल दिया और अपने कुछ दोस्तों से।
उसको उसने मदद ली। It was impossible for him to gather together the 100 pesos, so he was able to send the farmer only a little more than half. अब 100 पीसोस सुनने में तो बहुत छोटी रकम लगती है, लेकिन जिस टाइम की ये बात होगी उस टाइम पे 100 पीसोस की बहुत ज़्यादा वैल्यू रही होगी। इसलिए एक पोस्ट मास्टर अपनी सैलरी का पार्ट देने के बाद भी, एम्प्लॉय से मदद लेने के बाद भी और अपने फ्रेंड से मदद लेने के बाद भी 100 पीसोस गैदर नहीं कर पाता है। इनफैक्ट वो क्या कर पाता है, मतलब 50 से थोड़ा ज़्यादा, शायद 55, 60 या 65 पीसोस का वो जुगाड़ कर पाता है। He put the money in an envelope, और पैसे को उसने क्या किया, एक लिफाफे में डाला और उसको एड्रेस कर दिया किसको, लेंचो के लिए। And only a single word as a signature, और सिग्नेचर पे उसने क्या लिखा, गॉड लिखा। यानी कि पूरे लेटर जो था, एनवलप था, उसके अंदर शायद 50 या 60 पीसोस थे और नीचे क्या लिखा था, गॉड, यानी कि गॉड ने ये पैसे भेजे हैं। फॉलोइंग संडे, अब संडे का दिन आ चुका था। Lencho came a bit earlier than usual to ask if there was a letter for him. Lencho जो है थोड़ा जल्दी ही आ गया था उस संडे को, क्योंकि उसको पूरी उम्मीद थी कि भगवान ने पैसे भेजे होंगे, और आते ही वो पूछने लगा कि मेरे लिए कोई लेटर आया है क्या। It was the postman himself who handed the letter to him, while the postmaster, experiencing the contentment of a man who has performed a good deed, looked on from his office. तो जैसे ही लेंचो ने यह पूछा कि कोई मेरे लिए लेटर है या नहीं, तो पोस्टमैन जो कि डाकिया था उसने खुद ही वो लेटर हैंड ओवर कर दिया लेंचो को। और जो पोस्टमास्टर था जिसने ये सारा काम किया था पीसोस को कलेक्ट करने का, वो दूर से बैठ करके ये एक्सपीरियंस करना चाहता था लेंचो के, मतलब जब लेंचो को कोई लेटर मिलेगा तो उसके मन में क्या संतुष्टि होगी, इस चीज को पोस्ट मास्टर एक्सपीरियंस करना चाह रहा था दूर से बैठ करके। कंटेंटमेंट का मीनिंग यहां पर होता है सेटिस्फेक्शन। अब आप लेंचो को खुद ही सोचिए, अगर आप लेंचो की जगह होते और आपको वो लेटर मिलता तो आप, आपके चेहरे पर एक सेटिस्फेक्शन का भाव होता, क्योंकि आपने भगवान को लेटर लिखा और भगवान ने बदले में आपको कुछ मदद भेजी है। अब लेंचो को तो पता नहीं है कि ये लेटर पोस्ट मास्टर ने और उसके एम्प्लॉइज ने लिखा है, लेकिन अ, लेंचो तो यही सोच रहा था कि ये लेटर गॉड से आया होगा। लेकिन फिर भी पोस्ट मास्टर दूर से बैठ करके एक जो लेंचो के चेहरे पर एक जो संतोष का भाव है वो एक्सपीरियंस करना चाह रहा था। अब देखिए guys, Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. अब लेंचो को कोई सरप्राइज नहीं था, लेंचो को कोई भी मतलब ऐसा नहीं था कि पैसे आएंगे या नहीं आएंगे। लेंचो को तो पक्का ही पता था कि भगवान उसकी मदद करेंगे ही करेंगे, इसलिए लेंचो को कोई सरप्राइज नहीं हो रहा था वो लेटर देख करके। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, मतलब लेंचो को भगवान के ऊपर इतना भरोसा था। बट ही बिकेम एंग्री, अब पोस्ट मास्टर को लग रहा था कि लेंचो जो है कंटेंटमेंट शो करेगा, सेटिस्फेक्शन शो करेगा, सरप्राइज होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ना तो लेंचो सरप्राइज था ना सेटिस्फाइड था, बल्कि वो तो गुस्सा हो गया जब उसने पैसों को काउंट किया, क्योंकि उसने हंड्रेड पीसोस की मदद मांगी थी और वो तो बेचारे पोस्ट मास्टर और सारे एम्प्लॉइज और उसके सारे फ्रेंड्स मिलकर के साठ पैंसठ पीसोस का ही जुगाड़ कर पाए थे। अब लेंचो को तो पूरा भरोसा था कि भगवान सौ पीसोस ही भेजेंगे और लेंचो को यह भी पता था कि भगवान ने कोई गलती नहीं की होगी। Nor could he have denied Lencho what he has requested, क्योंकि लेंचो को फेथ इतना ज्यादा था कि लेंचो को पता था कि हंड्रेड पीसोज आने हैं, लेकिन जब उसने पैसे गिने तो वो साठ या पैंसठ ही मिले। तो लेंचो इस बात को लेकर के बहुत ही गुस्सा हो गया, क्योंकि उसको पता था कि भगवान कोई भी गलती नहीं कर सकते। इमीडिएटली, तुरंत ही, Lencho went up to the window to ask for paper and ink. अब लेंचो जो है दोबारा से उठा और उसने एक पेपर और इंक के लिए मांग, पेपर और इंक मांगी पोस्ट ऑफिस में। On the public writing table, जहां पर पब्लिक बैठ करके लिखती है, वहां पर लेंचो ने बैठ करके लिखना शुरू किया। With much wrinkling of his brow. Wrinkling of his brow, brow क्या होती है, जैसे आईब्रोज होती है ना, रिंकलिंग ऑफ हिज ब्रो का मतलब होता है कुछ गुस्से में होना, त्योरिया चढ़ा लेना। Caused by the effort he had to make to express his idea. When he finished, he went to the window to buy a stamp which he licked and then affixed to the envelope with a blow of his fist. अब उसने लेटर लिखा और अपने आइडियाज को बताया। When he finished, जब उस, वो सब कुछ लिख चुका था तो वो खिड़की पर गया, एक स्टैंप खरीदी, उसने उस स्टैंप को लिख किया और अपनी, अ, कलाई के, कलाई के ब्लो से उसको चिपका दिया। The moment the letter fell into the mailbox, the postmaster went to open it. अब जैसे ही वो लेटर मेल बॉक्स के अंदर गया तो लेंचो वहां से चला गया। पोस्ट मास्टर आया, पोस्ट मास्टर ने उस लेटर को खोला और उसने पढ़ना शुरू किया। It said का मतलब है जो लेटर है उसने उसके अंदर क्या लिखा हुआ था, God of the money that I asked for only seventies peso reached me. हे भगवान, जो पैसे मैंने आपसे मांगे थे, जो सौ पीसोज मैंने आपसे मांगे थे, उनमें से सिर्फ सेवेंटीज पीसो ही मुझे मिले हैं। सेंड मी द रेस्ट, जो बाकी के बचे हुए तीस पीसोज हैं वो मुझे भेज दीजिए। Since I need it very much, क्योंकि मुझे इनकी सख्त जरूरत है। But don't send it to me through the mail because the post office employees are a bunch of crooks. Lencho. तो गाइज लेंचो बोलता है कि भगवान सौ में से सत्तर ही पीसोज मुझे मिले हैं, बाकी के पैसे जो हैं वो आप मुझे भेज दीजिए क्योंकि मुझे इनकी बहुत ज्यादा जरूरत है। लेकिन इस बार मुझे मेल से नहीं भेजिएगा क्योंकि ये जो पोस्ट ऑफिस के अंदर जो ये एम्प्लॉइज हैं ये ठग हैं, क्योंकि लेंचो को ये लग रहा था कि भगवान ने तो 100 पीसोज ही भेजे होंगे, क्योंकि भगवान तो भगवान है, वो ऐसी मिस्टेक कर ही नहीं सकते। तो जरूर ही जो ये पोस्ट ऑफिस के जो एम्प्लॉइज हैं इन्होंने ही, अ, मेरे जो पैसे हैं 100 में से जो तीस पैसे, ती-, तीस पीसोज जो है वो इन्हीं ने चुरा लिए। तो भगवान इस बार आप मुझे किसी और तरीके से बाकी बचे हुए पैसे भेजना और मेल से मत भेजना। तो यहाँ से भी एक गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि लेंचो जो, लेंचो ने जो है जो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉइज थे उनको ए बंच ऑफ क्रुक क्यों बोला। तो अभी यहाँ से आपको हिंदी तो इसकी आई होप कि गाइस बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। मैंने कोशिश की है कि आपको बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में, अ, इसको समझाया जाए। अभी जो नेक्स्ट वीडियो आएगी गाइज उसमें हम इसके क्वेश्चन आंसर्स को बहुत डिटेल में कवर करेंगे। अभी फिलहाल वी-, इस वीडियो में गाइज इतना ही, फिर आपसे मिलेंगे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.